हाई गाइज मैं हूँ अस्वानी माउर्या और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल अस्वानी माउर्या ओमनी पोटेंट तो आज मैं आपको शुडियों बताने वाला हूँ पाइप काटने का जुगार और पाइप को सही और सटिक तेके से कैसे काटा जाए तो आइए मै सब्लेट एप लेकिवर पड़ेगी और एक प्रमानिम्स अधयर कि जिर्वर्य को चीणध लगाने के लिए मार्किंग करने के लिए तो यहां मैं आपको दिखा करता हूँ मैं हम देख सकते हैं इसको जब हम काटते है तो क्या होता है कि यह पतला होने के वजजे से जब हमा करते हैं कि हम यहां इस चली काता है कि कभी पायपी चली खुखा मुनता हो चैकर कड़ा है और चैनला और इस तरिके से काटते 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 जोए कि हम यहां काटते आते हैं और काटते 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 जोए कि यहां आते हैं हमारा इतना डिफरेंट हो जाता है जब हम पाइप को कटिंग करते हैं तो यहां से स्टार्ट करते हैं और गुमाते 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 गुमात यहां कि क्या करना है कि पहले आपको सिरा करना है कि यहां कि यहां से काफी प्रेश फ्रेश को उसके बार तो क्या करना है कि इसमें एक इंच या आधा इंच यहां से माल लीजिए काट लेना है तो यहां आप इसका एक टुकड़ा काटे हुए हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि हमारा एक सीरा फ्रेस है और यहां इसका एक टुकड़ा हम काटे हुए हैं और काटने के बाद आपको इस तरीके से भी काट दि ही है कटिंग के बाद आप इसको जमीन पे या पत्थर पे इस तरीके से गोल-गोल घिसेंगे तो आपका एक साइड का पूड़ा फ्रेस हो जाएगा और फ्रेस वाले साइड को क्या करना है इसके उपर ये कट लगाना के बाद इसको उपर इस तरीके से रिंड से चढ़ा देना है और क्या है चढ़ाने के बाद आपको एक ध्यान और देना है यहां जब आप चढ़ाएं तो इसको इस तरीके से यहां आप देख सकते हैं यह वाला पीस काटना हो जितना भी पीस काटना है तो यहां आपको ध्यान देना है कि इस तरीके से रिंग को चढ़ाना है और रिंग को चढ़ाने के बाद जोएकी आपको यहां से चीन लगाना है तो यहां जोएकी हम चीन लगाते हैं और यहां इतना छोटा होने के वज़र से बिल् नियां, चीन और यहाँ मैं आपको खुमा खुमा के दिखा देता है ये कोई दिक्कत नहीं है इसमे अगर आप इसी तरीके से जहां भी आप चिन लगाएंगे और चिन पर ही काटेंगे तो वहां आपको कोई दिकत नहीं होगा यहां जो एकि मैं आपको यहां भी चिन लगा कर दिखा चुका हूं और यहां भी आप देख चुके हैं तो यहां एक कटिंग मैं आपको करके दिखा देता हूं तो यहां मैं आगे फ्रेंट पर एक कटिंग करता हूं पतला सा तो यहां जो है कि मैं एक चिन लगाता हूं जो है कि पहले आप इसको ध्यान में लगते हैं जो है कि चिन लगाता हूं और यह जो है मारा चिन लग चुका है और यह जो है कि हमारा चिन लग चुका है और यह जो है कि हमारा चिन लग चुका है और इसी चिन पर अब हम कटिंग करेंगे तो यहां आप देख सकते हैं कि हमारा फ्रंट पर एक चिन लग चुका है और लगने के बाद जो है कि अब हम यहाई पर एक कटिंग करेंगे तो यहाँ जो है मारा चीन लगा हुआ है इसी चीन पर हम कटिंग करेंगे और यहाँ मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ जो है कियों यहाँ आप देख सकते हैं जहाँ चीन लगाये थे यहाँ यहाँ आप देख सकते हैं चीन पर हमने कटिंग किया है और पाइप बिल्कुल गोल्ट फ्रेस आया हुआ है और यहां आप देख सकते हैं कहीं भी उंचा नीचा नहीं हुआ है और टेढ़ा भी नहीं हुआ है तो आप इसी तरीके से आप रिंग एक बार बना लेंगे रिंग बनाने के बार आप उसी साइज के पाइप को जैसे इसको भी आप रिंग बना सकते हैं इसको एक साइट फ्र मार्किंग इस तरीके से करेंगे तो जो है कि इस तरीके से मार्किंग करने के बाद जो है कि आप जब कटिंग करेंगे तो एक दम आपका पाइप बिल्कुल सही और सटिक तरीके से आएगा तो इस तरीके से आप किसी भी प्लास्टिक पाइप वो सही और सटिक तरीके से कार स और सिभे वाले भाग को आगे की वो जिधर आपको चिन लगाना है उस ताइप से आपको इधर गुसा लेना है गुसाने के बाद जो है कि आपको यहां जो है कि इसको देख लेना है कि यह बराबर होना चाहिए फिर चिन लगाना है और चिन लगाने के बाद चिन पर ही आपक स्क्राइब ने किया सब्सक्राइब करें वीडियो को इंट तक देखने के लिए धन्यवाद